क्या आप जानते हैं कि इक्यावन शक्तिपीठों में से चार शक्तिपीठ तमिलनाडु राज्य में आते हैं? पुराणों के अनुसार जहां जहां सती माता के अंग गिरे, वहां शक्तिपीठ का निर्माण हुआ है। देवी पुराण में इक्यावन शक्तिपीठों का वर्णन मिलता है। सुचिंद्रम शक्तिपीठ मां नारायणी। तमिलनाडु के कन्याकुमारी तिरुवनंतपुरम मार्ग पर शुचितीर्थम शिव मंदिर है, जहां पर माता के ऊपरी दांत गिरे थे। कन्याकुमारी तक पहुंचने के लिए रेलवे सबसे सामान्य साधन है। रत्नावली। यह शक्तिपीठ चेन्नई के पास है, लेकिन स्थान अज्ञात है। यहाँ देवी का दाहिना कंधा गिरा था। कन्याकुमारी। कन्याकुमारी में माता सती का पीठ का हिस्सा गिरा था। इस शक्तिपीठ को सरवाणी के नाम से जाना जाता है। कन्याकुमारी को कालिक्षराम या कन्याश्राम शक्तिपीठ के रूप में भी जाना जाता है। कन्याकुमारी दक्षिण भारत के सभी शहरों से सड़क के मार्ग से जुड़ा हुआ है। कांची। तमिलनाडु में कांचीपुरम रेलवे स्टेशन से थोड़ी दूरी पर देवी कामाक्षी शक्तिपीठ है। यह एक विशाल मंदिर है। ऐसा माना जाता है कि देवी का देह यहीं गिरा था। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबाएं। प्रेम से बोलो जय माता दी।